जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आप सभी को पता है, आप सभी ने सुन लिया होगा, एक बहुत ही वायरल चीज चल रही है। एक तो ssc gd में एक साल की छूट, बहुत सारे बच्चे जैसे मैं भी एकेडमी आया तो भी वहां आते ही जैसे बच्चों ने पूछा कि सर ssc gd इस बार क्या एक साल की छूट मिलेगी जो 2022 की Vacancy है उसमें। दूसरा एक चीज और आउट हो रखी है, आपने देखा होगा कि छप्पन हजार तीन सौ दो पोस्ट, ये दोनों चीजों के आपने एक नोटिस वायरल हो रखा है, वो आपने देखा होगा। लेकिन साथ ही आप सबने ये भी देखा होगा कि एसएससी की जो ऑफिशियल जो साइट है S S C dot N I C dot in, उस पर इस प्रकार की कोई भी अपडेट नहीं है। अब मैं आपको बता देता हूं कि इसमें से क्या तो सच है और क्या झूठ। पहले तो सबसे पहले आप सभी लाडलों को बता देता हूं, जो बच्चे पहली बार जुड़ रहे हैं उन सभी को कि 10 दिसंबर को ये Vacancy आने वाली है। 10 दिसंबर 2022 को ये Vacancy आने वाली है, ठीक है। लगभग जो पोस्ट है आपको दिखाई गई है छप्पन हजार दो सौ तीन सौ दो पोस्ट, ये इन पोस्टों की रहने वाली है लाडलो, ठीक है। इसमें बिल्कुल वास्तविकता है कि ये छप्पन हजार, ये नहीं हो सकता है कि बाद में इसमें पोस्ट इंक्रीज कर दे। फिलहाल के लिए अपडेट ये है कि छप्पन हजार तीन सौ दो पोस्ट की Vacancy रहने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी अब इसकी कोई अपडेट या पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन ये सत्य है। अब इसके अलावा यानी जो भी बच्चा, ध्यान रखना, अगर एक साल की छूट दी गई एज में, तो जो बच्चा यानी 10 दिसंबर तक ओवर एज हो रहा है, यानी जिसकी 23 साल से ऊपर हो रही है जनरल कैटेगरी का, उसको भी मौका मिल जाएगा। लेकिन इसके कारण ऐसा नहीं होगा कि जो बच्चा 18 साल का हो गया उसको मौका नहीं मिलेगा। बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे हैं कि सर फिर एज कब से काउंट होगी। एज 10 दिसंबर 2022 से ही काउंट होगी, ये ध्यान रखना। 1 जनवरी 2022 से काउंट नहीं होगी। तो कहने का मतलब अगर एज में एक साल की छूट मिलेगी तो क्राइटेरिया 18 से 23 का वो बढ़ जाएगा 18 से 24। इसके अलावा बदलाव नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि जो बच्चा यानी 2005 के जन्म वाला जो बच्चा इस Vacancy तक 18 साल का हो गया उसको मौका नहीं मिलेगा, उसको 100% मौका मिलेगा जिसकी एज 18 साल हो रही है 10 दिसंबर तक। ध्यान रखिए, वो बच्चे 100% तैयारी में अभी लग जाइए। जो बच्चे अब तक नहीं तैयारी में लगे हैं लग जाइए लाड लो। अगर आप ऑनलाइन माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं तो COMMANDO ACADEMY का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफलाइन हमारे एकेडमी Kuchaman City Rajasthan में यहाँ के भी कर सकते हैं या अपने घर पे भी कर सकते हैं, लेकिन तैयारी में लग जाइए। अब सबसे बड़ी एक दिक्कत यह है कि सर एक साल की छूट क्या ये सही है या गलत। अभी जैसे बहुत सारे बच्चे जो डॉक्यूमेंट्स बनाने जा रहे हैं एकेडमी से भी, वो भी बच्चे पूछते हैं कि सर हम डॉक्यूमेंट्स बनाए नहीं बनाए, क्या पता एक साल की छूट होगी या नहीं होगी। स्पेशली आपको डॉक्यूमेंट्स तो बना के रखने। कई बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में भी बाहर हो रहे हैं, आप भी हो सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो जो बच्चे जिनको लगता है कि एक साल की छूट नहीं मिलेगी, मैं आपको बता दूं चांस जरूर है, ये 100% सत्य नहीं है। हाँ, चांस जरूर है कि सौ परसेंट सत्य नहीं है। चांसेस जरूर है कि एक साल की छूट दी जाए ssc gd में इस बार, लेकिन इसकी पुष्टि केवल ssc gd की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आने के बाद ही कोई कर सकता है, उससे पहले अगर कोई कर रहा तो बिल्कुल गलत है। हाँ, हो सकता है कि उससे पंद्रह बीस दिन पहले, पच्चीस दिन पहले पता चल जाता जब एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में नोटिस बनना शुरू होता है, लेकिन अभी से इसकी कोई अपडेट नहीं है कि एक साल की छूट दी जाएगी, क्योंकि आप सबको पता है, हाँ Army में जरूर छूट दी गई क्योंकि Army की भर्तियां रुक गई थी, लेकिन ssc gd की भर्ती रुकी नहीं थी, वो अपने समय पे आ रही है, इसलिए चांसेस कम है कि एक साल का छूट मिले, क्योंकि ssc gd आपको पता है लगातार Vacancy चल रही है, इसमें कोई रुकावट आई नहीं है, और जब ये Vacancy एंड हो रही है उसके बाद अगली Vacancy आ रही है, जबकि इससे पिछली Vacancy है वो तो बहुत डिले चली थी, फिर भी छूट नहीं दी गई थी एज में, तो कम चांसेस है कि साल की छूट मिले। लेकिन हाँ, ये पोस्ट की Vacancy ये फिक्स अलर्ट लो, जिसने अभी तक तैयारी शुरू नहीं है की है वो कर दीजिए अभी से, जी ऑफलाइन माध्यम से या ऑनलाइन माध्यम से, जो भी आपका माध्यम है उससे तैयारी शुरू कर दीजिए लाडलो। जय हिंद, जय भारत।